Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक माइक्रो कैप कंपनी बताऊंगा जो आगे चल के लार्ज कैप कंपनी बन जाएगा। इस समय अगर आप लोग एक लाख रुपया लगाते हो तो 25-26 सालों में 500 करोड़ रुपया बन जाएगा। तो आप लोग पैसा लगाइएगा, ये एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर स्टॉक है। हर साल इस कंपनी में आपका पैसा आराम से डबल हो जाएगा। और अब ये माइक्रो कैप कंपनी है तो भैया माइक्रो कैप कंपनी एक ही साल में 300, 400, 500, 600, 1000 परसेंट RETURN बना के दे सकता है। तो आप लोग जो भी पैसा लगाइएगा और लॉन्ग टर्म के लगाइएगा। और ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है, तो जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि केमिकल सेक्टर में RETURN जो मिलता है वो बहुत ही तेजी से मिलता है। और ये बुल मार्केट है, बहुत बड़ा बुल मार्केट है। आप लोग डरिए नहीं, डरोगे भाई तो पैसा कभी नहीं बना पाओगे। शेयर मार्केट में आए हो तो हजार, दो हजार, पांच हजार, दस हजार, एक लाख, दो लाख परसेंट RETURN बनाने के बारे में सोचिए। बीस परसेंट, पचास परसेंट प्रॉफिट लेके बिल्कुल ही मत निकलिए, नहीं तो फिर आप लोग बुढ़ापे में पछताइएगा। आज के डेट में जो माइक्रो कैप कंपनी है, मिड कैप कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, वही कंपनी आगे चल के लार्ज कैप कंपनी बन जाएंगी, बहुत बड़ी कंपनी बन जाएंगी। तो आप लोग बेचिए मत। अभी भैया बुल मार्केट खत्म नहीं हुआ है, अभी तो बैंक निफ्टी चला ही नहीं है, वहीं पे घूम रहा है। तो जब बैंक निफ्टी चलेगा तो निफ्टी आराम से अठारह हजार का हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप लोग सोचिएगा कि मार्केट में बहुत तेजी हो गई है, शेयर तीन चार गुना हो गया है, पांच गुना हो गया है, आगे पैसा नहीं बनेगा, तो भैया आप शेयर मार्केट से फिर पैसा कभी बना ही नहीं सकते हो। यही हैप्पीएस्ट माइंड जैसी कंपनी आगे चल के लार्ज कैप कंपनी बन जाएंगी, कैम्प जैसी कंपनी आगे चल के लार्ज कैप कंपनी बन जाएंगी, POLYCAB इंडिया जैसी कंपनी आगे चल के लार्ज कैप कंपनी बन जाएंगी। तो आप लोग बेचिए मत, अच्छी कंपनी पैसा लगाए हैं तो खरीद के बैठे रहिए। आप छोटा ही इन्वेस्टमेंट कीजिए लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए कीजिए। अगर आपको सच में करोड़पति अरबपति बनना है तो, राकेश झुनझुनवाला बनना है तो, वॉरेन बफेट बनना है तो आप दो तीन साल में कभी भी अरबपति नहीं बन सकते हो, लेकिन पच्चीस तीस सालों में, बीस सालों में आप आराम से अरबपति बन जाओगे। जब कोई स्टॉक चलता है भाई ना तो रुकता नहीं है, चलता ही रहता है। निफ्टी को ही देख लो, अठहत्तर सौ से सत्रह हजार का हो गया, कई सारी कंपनी तीन चार गुना हो गया, पांच गुना हो गया। और मैं तो हर वीडियो में बोल ही रहा हूं, निफ्टी जब अठहत्तर सौ का था मैं तभी बोल दिया था कि ये जो बुल मार्केट है वो डेढ़ सालों तक चलेगा, अभी भी चल रहा है। सत्रह अठारह सौ वाला BAJAJ FINANCE छह हजार रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है, दिवाली तक आराम से आठ हजार का हो जाएगा, उससे पहले ही हो जाएगा। मेरा छह हजार का BAJAJ FINANCE में टारगेट कब का अचीव हो गया, BAJAJ FINANCE में दस हजार का टारगेट कब का अचीव हो गया। BAJAJ FINANCE और भी चलेगा, BAJAJ FINANCE और भी चलेगा, चलता ही रहेगा। हैप्पीएस्ट माइंड आगे जाके लार्ज कैप कंपनी बन जाएगा।
सबसे पहले मैं इसका ईयर टू रिजल्ट देख लेता हूं और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक और उसका फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिए, कंपनी के धंधे के बारे में पता कीजिए। अगर भाई उस कंपनी का धंधा अच्छा है, बिजनेस मॉडल बढ़िया है, उनकी प्रोडक्ट अच्छी है, उनकी सर्विसेज अच्छी है, तभी जाके वो कंपनी लगातार अच्छे रिजल्ट पेश करेंगी। और इसी टाइप की कंपनी में आपको कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा। और आप लोग वैसी कंपनी में पैसा लगाएं जिसमें आप लोग को कंपाउंडिंग का फायदा मिले, तभी जाके आपका बड़ा पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। तो देखो नेट सेल टर्नओवर मार्च 17 में था वो एक सौ पंचानवे पॉइंट ट्वेंटी एट था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 359.44 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका नेट सेल टर्नओवर है ईयर टू ईयर वाइज एक सौ पंचानवे से 359 हो चुका है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम भी इसका शानदार है year to year wise. March 17 में जो टोटल इनकम था वो एक सौ अंठानवे पॉइंट फोर जीरो था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 369.52 हो चुका है। तो भैया मुझे इसका net sale total income year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं, आप खुद भी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इसका शानदार है year to year wise. March 17 में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 21.58 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 49 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ईयर टू ईयर वाइज 21 से 49 हो चुका है। एबिटा देख लो, एबिटा भी इसका शानदार है year to year wise. March 17 में जो एबिटा था वो 24.70 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 59.09 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका एबिटा है, 24 से 59 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। तो भैया मुझे इसका operating profit EBITDA year to year बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है। इस टाइप के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस वाली कंपनी में अगर आप पैसा लगाते हो भाई तो आपका पैसा हर साल डबल हो सकता है। तो आप लोग इस कंपनी पैसा लगाइएगा वेल्थ क्रिएशन के लिए, और आप लोग जो भी पैसा लगाइएगा वो लॉन्ग टर्म के लगाइएगा। अभी माइक्रो कैप कंपनी है, आगे चल के लार्ज कैप कंपनी भी बनेगी। प्रॉफिट एंड लॉस फॉर देख लो, profit and loss for year base का शानदार है year to year wise. March 17 में जो profit and loss for year था वो 3.67 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 21.48 हो चुका है। तो देख सकते हो बहुत ही बढ़िया इसका profit and loss for year है ईयर टू ईयर वाइज 3 से 21 हो चुका है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहे, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। रिपोर्टेड पैट देख लो, रिपोर्टेड पैट भी इसका शानदार है year to year wise. March 17 में जो पैट था वो 3.67 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 21.48 हो चुका है। तो भैया ये भी शानदार है और किसी भी ईयर में कम भी नहीं रहा है। एनुअल ईपीएस देख लो, एनुअल ईपीएस भी इसका शानदार है year to year wise. March 17 में जो एनुअल ईपीएस था वो 0.37 था मार्च 17 में, और मार्च 21 में देख लो 19.71 हो चुका है।
तो भी इस कंपनी का नाम है यसो इंडस्ट्री। ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है। अभी ये माइक्रो कैप कंपनी है, लेकिन आने वाले सालों में ये एक लार्ज कैप कंपनी बन जाएंगी, बहुत बड़ी कंपनी बन जाएंगी। इसी तरह 9-10 साल पहले आरती, बिनाती, एसआरएफ,
अतुल लिमिटेड बहुत छोटी कंपनी थी, लेकिन आज के डेट में देख लो किसी का मार्केट कैप चालीस हजार करोड़ का हो चुका है तो किसी कंपनी का मार्केट कैप पचास हजार करोड़ का हो चुका है। तो मुझे लगता है कि ये भी कंपनी आने वाले सालों में लार्ज कैप कंपनी बन जाएंगी। और केमिकल सेक्टर कंपनी में रिटर्न तो मिलता ही है। और आप लोग किसी भी केमिकल कंपनी पैसा लगा के रखें तो आप लोग बेचिए मत। आप ये मत सोचिए कि एल्कल माइंस एक ही साल में 300 PERCENT बना के दे दिया है तो आगे नहीं चलेगा। बालाजी अमाइंस बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक बन गया है तो आगे नहीं चलेगा। चलेगा, जो स्टॉक चलता है भाई ना वो चलता ही रहता है। आप लोग एक बार इस कंपनी का बैलेंस शीट चेक कीजिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा ये कितनी अच्छी कंपनी है। मैं खुद भी इस कंपनी पैसा लगा के रखा हूं, तो आप लोग भी लगाइए। यशो इंडस्ट्री पे मैं रिपीटेड वीडियो बनाते रहता हूं, मैं इस कंपनी पे लगातार वीडियो बना रहा हूं, आप लोग को मैं वीडियो भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 24 जनवरी 2021 को बनाया था। किस प्राइस से बनाया था आप लोग मैं वीडियो प्ले करके भी दिखाना चाहूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो एक सौ सतासी रुपए के प्राइस से बनाया था। जब मैं इस कंपनी वीडियो बनाया था तो कई लोग कमेंट कर रहे थे कि बहुत छोटी कंपनी है, बहुत छोटी कंपनी है, पैसा डूब जाएगा, ना कोई नाम है ना पता है यशो इंडस्ट्री का। लेकिन आज स्टॉक देख लो भाई कहाँ पे ट्रेड कर रहा है। और यशो इंडस्ट्री का अभी क्या प्राइस चल रहा है मैं वो भी आप लोग को दिखाना चाहूंगा। तो यशो इंडस्ट्री का अभी जो प्राइस चल रहा है वो छह सौ चौबीस रुपया और फिफ्टी टू वीक हाई है सात सौ पैंतालीस रुपया। तो एक सौ सतासी रुपया से ये स्टॉक सात सौ पैंतालीस रुपया तक गया था और अभी आपको छह सौ चौबीस रुपया के प्राइस से मिल रहा है। तो आप लोग यशो इंडस्ट्री में पैसा लगाइए, ये एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है। लक्ष्मी ऑर्गेनिक जैसी कंपनी पैसा लगाइए, बजाज हेल्थ केयर में पैसा लगाइए, हैप्पीएस्ट माइंड जैसी कंपनी में पैसा लगाइए, Bajaj Finance, बजाज फिनसर्व जैसी कंपनी में पैसा लगाइए।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी पोर्टफोलियो क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा पोर्टफोलियो बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
आप ये मत सोचिए कि Bajaj Finance बहुत महंगा स्टॉक है, बजाज फिनसर्व बहुत महंगा स्टॉक है। आप ये सब कंपनी को खरीदिएगा ना तो आपको नींद बहुत ही अच्छा आएगा। आप ये क्यों नहीं सोचते हैं? एस्ट्रल पाइप जैसी कंपनी को खरीदिएगा ना तो आपको नींद बहुत ही अच्छा आएगा। SRF जैसी कंपनी को खरीदिएगा ना तो आपको नींद बहुत ही अच्छा आएगा। लेकिन आप लोग इन कंपनी में पैसा लगाते ही नहीं हो, आपको Bajaj Finance महंगा लगेगा, हैप्पीएस्ट माइंड चला हुआ स्टॉक लगेगा। तो भैया आप ऐसे कीजिएगा ना तो पैसा कभी नहीं बना पाइएगा। जो चला हुआ स्टॉक है ना वो और भी चलेगा। अच्छी कंपनी तभी तो चल रहा है ना। इस समय अगर आप लोग यशो इंडस्ट्री में एक लाख रुपया लगाते हो तो 25-26 सालों में 500 करोड़ रुपया बन जाएगा, 500 करोड़ रुपया। आप लोग को मैं दिखाना भी चाहूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल अमाउंट जो मैं रखा हूं वो एक लाख रुपया रखा हूं और rate of interest 55%, time period 25 years और रिटर्न देख लो पाँच करोड़, और इससे ज्यादा ही RETURN मिलेगा। अभी तो ये बहुत छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी है, 1000 करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है। और आप लोग को पता है ही कि माइक्रो कैप कंपनी में बहुत ही तेजी से RETURN मिलता है, तो मैं तो बस 55% ही रखा हूं, जबकि ये स्टॉक एक ही साल में 200-300% RETURN बना के दे देगा। तो पैसा लगाइएगा तभी तो आपका पैसा बनेगा ना। आप अगर सोचिएगा कि यशो इंडस्ट्री बहुत चल गया है, हैप्पीएस्ट माइंड बहुत चल गया है, करेक्शन होगा तब जाके पैसा लगाऊंगा, तो आप करेक्शन का इंतजार करते रह जाइएगा और स्टॉक 3-4 गुना हो जाएगा, 5 गुना हो जाएगा। ऐसे ही तो होता है। मैं भी पहले आप लोग की तरह ही सोचता था, BAJAJ FINANCE साल में 300-400% RETURN बना के देता था ना, तो मैं भी यही सोचता था कि अब BAJAJ FINANCE कितना चलेगा, अब BAJAJ FINANCE कितना चलेगा। लेकिन आज के डेट में देख लो, लार्ज कैप कंपनी बन गया। अगर मैं पैसा नहीं लगाता तो मैं वहीं पे रह जाता और फिर मैं बाद में पछताता। तो अगर आपको कोई कंपनी अच्छी लगती है तो पैसा लगा दीजिए, जो होना होगा वो होगा, आपके हाथ में कुछ भी नहीं है। और आप एक कंपनी में तो पैसा लगा नहीं रहे, तो फिर डर किस बात का। हैप्पीएस्ट माइंड जैसी कंपनी में अगर आपको डर लगता है पैसा लगाने में, तो फिर आप पैसा कभी नहीं बना सकते हो। BAJAJ FINANCE जैसी कंपनी में अगर आपको डर लगता है पैसा लगाने में, तो फिर आप पैसा कभी नहीं बना सकते हो। आप लोग को यस बैंक में तो डर नहीं लगता है, आइडिया में आप लोग को डर नहीं लगता है, लेकिन BAJAJ FINANCE में आप लोग को पैसा लगाने में डर लगता है। BAJAJ FINCERV जैसी कंपनी में पैसा लगाने में आप लोग को डर लगता है, आप लोग को लगता है कि सब चला हुआ स्टॉक है। तो भाई ये सब स्टॉक को खरीदो, नहीं तो फिर पछताओगे। मैं तो बोल बोल के थक गया हूँ।
अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ZERODHA और UPSTOX का। UPSTOX में Demat account ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat account ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।